जिस प्रकार से आफरीन फातिमा के घर बुल्डोजर चलाया गया उसको लेकर अब कानून न्याय पालिका को लेकर एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया है इसी को लेकर प्रशांत भूशन ने ना केवल इसकी निंदा की बलकि वो सुबूत भी दिखाया जिसमें ये साफ पता चल रहा है कि आफरीन फातिमा का घर बिलकुल भी गैर कानूनी नहीं था इसके साथ वो लिखते हैं यूपी सरकार पूरी तरह से कानूनी होने के बावजूद आफरीन फातिमा घर को धुस्त कर रही है यूपी में अब कानून का राज नहीं बचा है गुंड़ प्रदेश बन गया है इतना ही नहीं इसके बाद हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिर किस तरीके से उत्तर प्रदेश पुलिस को किसी का घर तोड़ने में मज़ा कितना आ रहा इसी को लेकर डुपिटी एसपी अनिरुद्धा सिंग और जानिमानी पत्रकार आशीश कुमार सिंग को लेकर एक बड़ी बहस हो गई बड़ी बहस में आशीश कुमार सिंग सबसे पहले लिखते हैं हैवी पेनल्टी लगा दीचे अगर नोटिस भी नहीं देना चाहते कई और तरीके हो सकते हैं सक्त कारवाई के घरों को तोरना पत्थम दृष्टी से अमान विये लगता है किरप्या पुनर विचार करें इसको लेकर अनिरुद्धा सिंग लिखते हैं दूसरों की गाड़ी कमाई की गाड़ियां फूकना आपको काफी मानवीय लगता होगा कानून हाथ में लेना मानवीय लगता होगा इसके बाद इसके जवाब में आसिस कुमार से लिखते हैं आपने जिन लोगों को जब ठोका था तो शाम को जाकर मकान भी तोड़े थे कुछ तो रहम रखना चाहिए बाकी आप लोगों के पास वर्दी है जो करिये सब सही महराज तो देखा आपने किस तरीके से उत्तरप्रदेश पुलिस पर सावाल खड़े हो रहे हैं प्रदर्शन कारियों पर कारवाई करना बिलकुल सही है लेकिन उसके लिए कानून की मदद जरूर लेनी चाहिए ना कि पुलिस को ही कानून बन जाना चाहिए क्या है इस कबर पर आपकी राए नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं